भूल भुलैया के बारे में बात करते हैं। BHOOL BHULAIYAA 3, जी हाँ दोस्तों, इसके टीज़र को लेके बहुत से अफवाहें फैलाई गई थी। tseries की तरफ से तो कोई स्टेटमेंट नहीं आया था, लेकिन क्रिटिक्स ने बड़ा बोला था तेरह अगस्त को आएगा टीज़र, टीज़र इसका पंद्रह अगस्त को आएगा। लेकिन आज कितना है, आज ट्वेंटी सेवन है ना, सत्ताईस अगस्त है, अब अभी तक BHOOL BHULAIYAA 3 का कोई टीज़र आया नहीं है। मेकर्स की तरफ से बीच में कंफर्मेशन था कि हम दिवाली में ही आ रहे हैं, उसके बाद से टीज़र का अभी तक तो कुछ बोला नहीं गया है, लेकिन बार-बार ये अपडेट्स आ रही है कि आज आएगा, कल आएगा। एट प्रेजेंट ऑफिशियली जो लोग पूछ रहे हैं कि BHOOL BHULAIYAA 3 का टीज़र कब आएगा, तो देखो मैं एक अंदाज़ा आपको बता सकता हूँ क्योंकि दो आर्टिकल्स मैंने पढ़े हैं। अगर इनका प्लान सच में दिवाली रिलीज़ है तो ये एक ऑफिशियल पोस्टर लाने वाले हैं इनके प्लानिंग के अनुसार kartikaaryan का दो दिन में। मे बी आप ये मान के चलो तीस तारीख को आ सकता है, या फिर इनफैक्ट आज भी आ सकता है। मैं पोस्टर को लेके गारंटी नहीं दे सकता कि कब आएगा। जी हाँ, और इकतीस थर्टी फर्स्ट को BHOOL BHULAIYAA 3 का teaser according to two sources आने के चांसेस है रिपोर्ट्स, बट जब तक tseries नहीं बोलता है कुछ। अब मुझे बहुत से कार्तिक फ़ैन क्लब्स के भी मैसेज आ रहे हैं इंस्टाग्राम पे कि भाई आप वीडियो क्यों नहीं बना रहे उसको लेके। देखो होता क्या है कि यार अगर नहीं आ गया बाद में तो बाद में आप ही मुझसे बोलोगे यार ये फेक न्यूज़ थी, बराबर है ना। हालांकि ये फेक न्यूज़ सीरियसली नहीं है, दो सोर्सेज के अनुसार जो ट्रस्टवर्दी है वो ये बोल रहे हैं, लेकिन भाई tseries की तरफ से भी तो कुछ आना चाहिए ना कि भाई हम, क्योंकि एट प्रेजेंट उनको खेल खेल में फ्लॉप होने का जो झटका बैठा है तो वो अभी रुक रहे हैं, पर भूल भुलैया का उससे कोई लेना देना बाय the way है नहीं। बट मुझे लग रहा है कि ये कौन सा वेट वेटिंग गेम खेल रहे हैं मुझे पता नहीं, क्या क्लैश करना है इनको या नहीं करना है, इसको लेके अगर ये क्वेश्चन मार्क में है तो हम अभी नहीं कुछ कह सकते। क्योंकि मैंने अभी यार एक ही वीक पहले मैंने भूल भुलैया के डायरेक्टर की स्टेटमेंट देखे, वो तो क्लियर है, वो तो आ रहे हैं वो दिवाली पे, ऐसा उन्होंने स्टेटमेंट दिया था। और उसके उस स्टेटमेंट के बाद ही तो ये दो वीक पहले दिया था शायद स्टेटमेंट, जिस वजह से बाद में लोग एकदम अरे भाई कल आएगा टीजर, परसों आएगा, अफवाह शुरू हो गई। तो मुझे जो लगता है भाई कि अगर डायरेक्टर इतने कॉन्फिडेंट है तो भाई दिवाली में आएगी फिल्म। और जो लोग पूछ रहे क्या प्रीपॉन नहीं हो सकती है क्या, पोस्टपोन तो नामुमकिन है, प्रीपॉन अगर तैयार है और क्लैश नहीं करनी है अगर तो ना भाई, मुझे लगता है दिवाली रिलीज़ कोई छोड़ता नहीं है। तो एंड I think BHOOL BHULAIYAA 3 के लिए दिवाली रिलीज़ सही है, तगड़ा कर सकती है। बट एक फ़ायदा ज़रूर बोलूँगा मैं, अगर वो प्रीपॉन हो जाती है तो कभी कभी क्या होता है, एक लहर होती है, जैसे हॉरर कॉमेडी स्त्री टू चल रही है ना, अब वो लहर चल रही है, चल रही है, अगस्त है, सितंबर है, और बाद में अगर बाई चांस ये लोग अक्टूबर में लाते हैं भूल भुलैया, तो वो लहर कंटिन्यू जारी रहेगी। स्त्री टू ख़त्म हो गई, भूल भुलैया शुरू हो गई, वो लहर का फ़ायदा ज़्यादा हो सकता है दिवाली से ज़्यादा अक्टूबर में। बट ऑन सेकंड थॉट ये भी तो लगता है ना कि नहीं यार अभी तो स्त्री टू हुई है तो थोड़ा रुक जाओ एक महीना, नवंबर में तसल्ली से आराम से आएंगे, अक्टूबर ब्रेक, जैसे कि सितंबर तक तो स्त्री टू चलने वाली है नो डाउट, अक्टूबर ब्रेक और बाद में वापस लोग जाएंगे भूल भुलैया हॉरर कॉमेडी पे, तो एक महीने के गैप भी मिलेगा लोगों को। अब ये दोनों तरह से वो सोच रहे होंगे, क्योंकि इतना ज़्यादा अगर आप सोच रहे हो इसका मतलब आपकी कोई प्लानिंग अभी ज़्यादा फिक्स नहीं है। तो देखते हैं, बट जो अकॉर्डिंग टू अपडेट्स हमें दो तीन दिन में टीज़र देखने को मिलना चाहिए अगर ये फिल्म सच में दिवाली में आने वाली है तो। देखते हैं, आपको क्या कहना है इसके बारे में ज़रूर बताइए। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, बट मुझे पूरा बिलीव है कार्तिक के फैंस पे, वो उसको धोखा नहीं देंगे। आपको क्या लगता है ज़रूर बताइए, क्या ये मूवी कार्तिक की हाईएस्ट ग्रॉसर फिल्म बनेगी या नहीं? स्टार कास्ट को देख के मैं तो कह सकता हूँ कि भाई दम तो होगा। और देखो स्टोरी में ये दम दिखाएंगे इस बार। देखो इनकी ना जिम्मेदारी बढ़ चुकी है, भूल भुलैया टू अलग थी, बट अब ये इन लोगों को अगर फ्रेंचाइजी बनानी है, and there might be a possibility of Akshay cameo, भले ही उन्होंने वो बोल दिया है कि भाई मेरा नहीं है कोई कैमियो, हो सकता है यार कभी कभी डायरेक्टर का भी दिमाग होता है कि डायरेक्टर भी ऐसे स्टेटमेंट दे देता है, पर हो जाता है कभी कभी कैमियो, हाँ, नहीं भी हो सकता है, नहीं मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि कंफर्म होगा ही। अब अगर एक्टर खुद ही बोल रहा है कि नहीं है भाई मेरा कैमियो तो, और डायरेक्टर भी बोल रहा है तो हम नहीं एक्सपेक्ट कर सकते। चलो लेकिन मान के चलो अगर एक सरप्राइज पैकेज के तौर पे आ ही गया एंड में और बोल दिया कि भाई भूल भुलैया फोर में हम दोनों होंगे, क्या पता होने को कुछ भी हो सकता है। विद्या बालन का कैरेक्टर है ना उसमें, इसलिए मैं मुझे बार बार डाउट आ रहा है क्या वो वो पुरानी वाली मंजुलिका होगी तो कंफर्म होगा कैमियो, और अगर नहीं वो नई वाला कोई कैरेक्टर होगा मंजुलिका का, कोई पुराने से संबंध नहीं होगा, तो फिर नया नया वाला कैरेक्टर होगा तो नहीं होगा कैमियो, पुराना वाला होगा तो कैमियो नहीं होगा, ये कैसे हो सकता है? सोच। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए, वीडियो को शेयर करो यार जितना ज़्यादा हो सके। भूल भुलैया थ्री का टीजर आने के चांसेस तो है, कंफर्मेशन नहीं है, लेकिन आने के चांसेस है thirty first August, not confirmed yet.